वेलकम बेक टू माइच चैनल कैसे हैं आप सब आप सब बहुत अच्छे होंगे आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ बहुती टेस्टी एंड डेलिशियस यामी सी रेसिपी मखानी और पीनटी तो आपने बहुती रेसिपी बनाई होंगी पर आज मैं आपके लिए लि बहुत ही अच्छा होता है और साथ ही हम यहां बनाने वाले हैं इसे बिना चीनी के तो चली पटा-पट से इस डिलिशिस रेसिपी को स्टार्ट करते हैं लट्स गेड स्टार्ट आए मैंने यहां पर लिए 1 पौड कप मूपल्फ यानी की पीनट तो सबसे पहले हमें इसे करना है ड्राइ रोच तो हमें इसे अच्छी तरीके से रोस्ट कर लेना है ताकि मूपली जो है उसका ब्रीन कच्छा पन दूर हो जाए और इस तरीके से अगर आप मूपली भून करके इसे पहले ही रख लेते हैं तो हमें बाद में कम मेहनत करनी पड़ती है तो बस हमें सबसे पहले मूमफली को अच्छी तरीके से रोस्ट कर लेना है तो मूमफली जो है बहुत ही अच्छे से रोस्ट हो चुकी है और ये काम आपको low to medium flame परी करना है flame high बिल्कुल मत करिएगा मूमफली को मैंने side कर दिया हूँ और उसी पैनल मैं यहाँ पर add कर ली हूँ दो कफ फॉक्सनेट यानि की मखाने मखाने आप सभी को पता होगा की मखाने हमारी बॉड़ी के लिए बहुत ही अच्छे होते हैं मखाने का सेवन करना हम सभी के लिए बहुत ही अच्छा होता है तो इस रेसिपी को ट्राइज जरूर करिएगा आपको भी बहुत ही अच्छी लगने आ लिए तो बस मखाने जो है वह भून करके रेडी हो चुकी है बस इस स्टेज पर हमें क्या करना है हम मखानों को अच्छे से ठंडा कर लेना है और ठंडा होने के बाद हमें इन्हें मूल्पली के दाने और मखानों को अच्छे से ग्रैंड कर लेना है यानि कि इनका fine powder बनागर के तयार कर लेना है तो बस हमें एक mixer जार लेना और इसमें इसे डाल करके इसका powder बनागर के तयार कर लेना है अगर हलके पुल के इसमें chunks होंगे तो भी कोई problem नहीं है खाते टाइम हो बहुत ही अच्छे लगते हैं तो यहां पर मैंने लिया हुआ है 1 cup गुर्व तो एक कब गुड को मैंने इस तरीके से क्रेश कह लिया था और इसमें डालेंगे हम फूरा से गुन गुना पानी और इसे इस तरीके से घुल लेंगे बहुत तो इसली जो गुड है वो अच्छी तरीके से इसमें डिजॉल हो जाएगा तो बस देखे बस पांच मिलट मैंने अच्छी तरीके से घुल चुका है तो मैंने यहाँ पर 1 पौर्थ गी को हम अच्छी से मेल्ट होने देंगे और उसके पाद मैंने यहाँ पर लिया हुआ है तीन बड़े चमज सूजी तो बस हम यहाँ पर तीन बड़े चमज सूजी का ही यूज करना इसे ज्यादा हम क्या होगा कि हमारी सूजी जो है एक दम दाने दा टेक्षर किया जाएगी और साथ ही साथ भून करके अच्छे से फूल पी जाएगी तो इस तरीके से सूजी को हाई फ्लेम पर जरूर भूनियेगा ऐसे हलवे का टेक्षर बहुत ही अच्छा आता है साथ ही खाने में भी क्योंकि सूजी अल्रेडी भून चुकी है और मखाने और मुंपली को हमने पहले ही भून लिया था इसके बाद हमने इसका पाइन पाउडर बना करके रेडी किया हुआ है तो बस यह सबी चीजे अभी आपस में मिक्स हो चुकी है तो हमने अब यहाँ पर एड़ कर दिया है जिसने के यह फ्लेवर्फुल तो बने गाए पर दूट डालने से इसका फ्लेवर थोड़ा सा एकदम मावा कंसिस्टेंसी वाला आ जाता है तो बस हमें दूट का इस्तमाल इसलिए करना है ताकि इसका फ्लेवर जो है और भी बढ़ जाए तो अभी देखिए हल्वया जो है गुर्डन का प्यूरी बनागर के रखा हुआ तो उसे हम यहाँ पर लेंगे और चिन्मी की हल्प से च्छान लेंगे और इसके पाद गुर्ड को मैंने यहां पर एड़ कर दिया है और इसे च्छानना बहुत ही जरूरी है ताकि हल्वे में हमारे कोई भी इंप्यूरी गर्शन दोड़ा गीघे कि यहां पर कि हैं कि कुछ जाएगा और अगर आप लएची पाउदर एड नहीं करना चाहते तो आप हिससके सकते हैं कुछ इंया जञा करें करेको करें बहुतिते हैं धाय कुछ कर दिये हैं कि हम यह हल्वा मखाने से बना रहें तो बस हमारा हल्वा जो है वो तैयार हो चुका था तो हम एक लिए सर्विंग बोल और इस तरीके से हल्वे को प्रेजेंट कर दिया है उपस से कुछ ड्राइपूर्स लेंगे उससे गानिश कर देंगे और थोड़े से हम यहा दोस्तों बहुत ही टेस्टी हल्वा बन करके तयार हुआ था एक बार जरूर बनाईए आपको भी रेसिपी बहुत ही पसंद आने वाली है और विदाउट सुगर इतना टेस्टी सा हल्वा डिलीशिस जमी से हल्वा रेसिपी मैंने किस तरीके से बनाया है इसे ट्राइकर य कि आपको यह सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें नोडिकेशन बाल आइकन को हिच कर दीजिए एंड बैल आइकन को जरूर प्रेस करिए बाबाय तोस्तों टेक केर